करीब 13 दिन होने को आये और इस देश के सबसे होनहार खिलाडी जो इस देश के लिए पदक जीत कर लाते हैं दिल्ली की सडकों पर बैठ कर प्रदर्शन कर रहे हैं न्याई की आस में पर आस उन्होंने किस से लगाई है उस सरकार से जिसके अंदर की नेतिकता और मर्यादा प पदसलूकी करी महिला की लाड़ियों को गंदी-गंदी गालिया दी गई वहाँ पर हाथा पाई की गई लाठिया चनाई गई यह सब किसके इशारे पर हो रहा है यह सवाल उठता है नेकिन उससे पहले एक बात कहनी जरूरी है कि गंभीर आक्षेपों से घिरे भाजपा के बहुबली सांसद प्रिजभूशन शरण सिंग ने साफ तोर से यह कह दिया है जब प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी या ग्रह मंत्री अमित्शा कह देंगे मैं तुरंत स्तीफा दे दूंगा तो आज सवाल यह है कि प्रधान मंत्री किस चीज का इंतजार कर रहे हैं कौन से महुर्त का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि उनको तो यह सब बाते 2021 से पता हैं क्योंकि विनेश फोगट ने जिनको वो घर की लड़की कहते हैं उसने जाके खुद इनको बताई है और अब यह भयावैस्तिती देखकर भी आप चुपने बैठे रहीएगा मोदी जी आज सवाल इस बात का है आज सवाल इस बात का है कि क्या आप अपनी चुपी तोड़ियेगा और किस मुह से आप करनाट का आकर यहाँ पर नारी शक्ती की बात करते हैं जब देश की बेटियों के साथ बदसलुकी हो रही है लेकिन इस पूरे प्रकरण में बहुत सारे चेहरे मैं पहली बात करना चाहती हूँ इस देश के ग्रहमंतरी अमिट शाह की अमिट शाह की दिल्ली पुलीस की असलियत यह है कि उन्होंने एफाई आर ही लौज नहीं करी तब तक सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश नहीं दिया और अमिट शाह की दिल्ली पुलीस ने कल महिला खिलाइओं के साथ और अनी वहाँ पर खिलाइओं के साथ बत्स नूकी करी है बत्तमीजी करी है और उनके साथ अन्याय किया है अमिट शाह जी आपका चैरा बे नकाब होता हुए पुरा देश देख रहा है दूसरी बात तो मोदी जी की करनी ही पड़ेगी क्योंकि जो आर जीत कर ये खिलाडी लाएंगे तो लपक लपक के फोटर के चाने में सबसे आगे मोदी जी रहते हैं श्रे भी इस बात का ले रहते हैं विनेश को अपने घर की बेटी भी कह देते हैं लेकिन जब बेटी सड़कों पर बैठी है तो एक शप नहीं बोलें तीसरा चेहरा बेनक आप गोली मारों के नारे जरूर दिल्ली में लगवा दीजेगा दिल्ली में वहीं पर बैठी हुई लड़कियों की टो लेने की आपने नहीं सोचे अभी तक और चोथा चेहरा बेनकाब होता है भाजपा की महिला नित्रियों का और खास तोर से महिला बाल विकास मंत्री स् पूरे मुट्दे पर वो गला फाड़के तभी चीकती है जब राहुल गांधी का नाम आ जाता है अन्लिथा वो मौन धारण करके रहते हैं पाचवी बड़ी बात करनी पड़ेगी इस देश के महिला आयोग की रेखा वर्मा जी की रेखा वर्मा जी ने आख पर पट्टी बांधी हुई है वो पट्टी वो तभी खोलती है जब विपक्ष के खिलाप साजश रचनियों भाजपा के साथ मिलकर अन्लिथा वो कहीं पर भी किसी महिला के खिलाप अत्याचार हो जाए वो एक शब नहीं बोलती है कोई कारवाई नहीं करती है विपक्ष का मामला ओ दो अधिकारों का बाल सुरक्षा का आयोग है उसके चीफ वो तो भक्ती में ऐसे तलीने की बिचारे के पास वक्त ही नहीं है कि पॉक्सों जैसा गंबीर आरोग जब लगा है तो उसका संग्यान ले ले उस पर कारवाई कर दे लेकिन अभी विपक्ष का नाम आ जाने दीजे रा वो बड़े बड़े खिलाडी वो नामी गिरामी सितारे हैं जो बड़े मुखरित होते थे जो खूब बोलते थे उसमें से कुछ है जिनका ओधा बढ़ गया जिनकी रिस्पेक्ट बढ़ गया चाहे वो नीड़त चोप रहा हो या अन्य कोई भी जो इन खिलाडीों के में मैदान में उत्रा है बिना परवा किये और कुछ ऐसे हैं सितारे जो बहुत धूमिल हो गए अपने चुप रहने से और अपने अनर्गल बयान बाजी से जो हक के लिए लड़ने उनको बवाल मचाने को कहा जा रहा है आठवा तो मीडिया की बात करना ही पड़ेगी देन लेकिन मजाल है कि अमिच्छा की दिल्ली पुलीस और अमिच्छा से पहले दिल्ली पुलीस के रवये पर सवाल करें या प्रधान मंत्री की चुपी पर सवाल करें क्योंकि प्रधान मंत्री बोल दे मैं स्तीफा दे दूँगा मजाल एक सवाल किया जाए कि प्रधान मंत्री क्यों नहीं बोल रहे हैं हरवार संगरक्षण आरोपी को ही क्यों देते हैं प्रधाद मंत्री और ग्रह मंत्री वो सवाल नहीं कर सकते लेकिन असलियत ये है कि आप जो गेंध है न वो ब्रजभूशन शरण सिंग ने आपके पाले में डाल दिये मोटी जी ये कहकर कि जब आप कहिएगा या ग्रह मंत्री कहेंगे तो वो रिजाइन कर देगा तो आप किस बात का अंतसार कर देगा है क्योंकि ये देश देख रहा है कि न्याए और अन्याए की बीच की दहलीज में आप खड़े होगे आप क्या करिएगा वो बताएगा कि इस देश की बेटियों की रत्ती भर भी आपको फिकर है की नहीं तेरा दिन से उपर होने को आगए वो सुशोवित खिलाडी जो इस देश का गौरफ बढ़ाते हैं जो बड़े बड़ों को पठकनी दे देते हैं जो लोगों को चारों खाने चित कर देते हैं आसों से रोर है